Hello everyone, welcome back to my channel. बात करते हैं सचिन मनीषा की। जी हाँ, मनीषा ने लगातार कल के बाद बहुत ज़्यादा कम्युनिटी पोस्ट किए, लेकिन हर एक पोस्ट को थोड़ी ही देर बाद डिलीट कर दिया जाता है। दो दिन पहले तक तो मनीषा के चेहरे पर एक खुशी थी कि चलो सचिन मान गए हैं, अपनी सच्चाई वो रख सकती है, जो भी तरीका उनके पास है जिसके थ्रू वो फैंस को बताना चाहती है वो बता सकती है। सबके सामने सचिन ने मनीषा से माफ़ी भी मांगी और ये कहा कि जो टाइम मुझे मनीषा को देना चाहिए था वो मैंने नेहा और उसके परिवार को दिया, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। पिछले दो साल से उनका रिश्ता बिल्कुल ख़त्म होने के कगार पर पहुंच चुका था, यहाँ तक कि वो अपना बेबी भी प्लान नहीं कर पा रहे थे, डिवोर्स आने तक की नौबत आ चुकी थी और फिर भी वो डिफेम कर रहे थे। आज भी नेहा और उसके परिवार को, कल तक भी वो वहाँ उनके ब्लॉग में जाकर कमेंट करते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि शायद नेहा आज बोले या कल बोले, लेकिन नेहा ने अपनी तरफ से पूरे रिश्ते ख़त्म कर दिए। ये चीज़ शायद सचिन को बर्दाश्त नहीं हुई, तो फाइनली छठ वाले दिन वो लाइव में आते हैं और वो अपनी बात ऑडियंस के सामने रखते हैं। इस बार उनकी ऑडियंस यही समझती है कि चलो इस बार ही सही, वो अपना जो भी बात होगी वो अपने फैंस को रखने वाले हैं, वो नेहा के बारे में सारी सच्चाई बताएंगे। लेकिन हमेशा की तरह वो दो दिन बाद फिर से अपनी वादों पर मुकर जाते हैं और वो लाइव को डिलीट कर देते हैं। और जो बात उन्होंने फिर मनीषा से कही थी उससे भी वो मुकर गई, क्योंकि मनीषा को अब अपनी बात लाइव के जरिए या फिर ब्लॉग के जरिए बतानी थी। वो कम्युनिटी पोस्ट भी करती है, लेकिन आपको पता है कि जो पावर है वो सचिन के पास है, तो वो पता नहीं लाइव भी डिलीट कर दी जाती है, फिर जितनी भी मनीषा ने पोस्ट की वो भी मनीषा के द्वारा डिलीट करवा दी जाती है। अब उनकी ऑडियंस कहती है कि यदि मनीषा आप अपनी बात रखना भी चाहते हो तो अपना एक अलग से चैनल रख सकते हो जिसका पासवर्ड सचिन के पास ना हो और वो आपको कम्युनिटी पोस्ट ना कर पाए, क्योंकि मनीषा ने खुद ने बताया कि वो घर पर अकेली है और उसके बाद जब दोबारा से जितनी भी उनकी पोस्ट आई है उसमें वो अभी भी अकेली है। आंटी फिलहाल उनके पास पहुंचने वाली है, पूरा उनका परिवार एक हो चुका है और जितने भी उनके क्रिएटर दोस्त हैं वो भी मनीषा के साथ है। सबको पता है कि यहाँ पर नेहा और जो सचिन है वही गलत है। क्यों यहाँ पर सभी मनीषा का साथ दे रहे हैं, क्यों नेहा को सभी छोड़ चुके हैं, सब जानते हैं। सारा जो ऑडियंस है वो भी जानती है, बहुत पहले से जानती है। चीज़ें इतनी ज़्यादा बिखर चुकी है, इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, सबको मनीषा की फिक्र है कि कहीं मनीषा अपने आप को कुछ कर ना ले। और रही बात कुछ ऑडियंस की जो ये कह रही हैं कि उनके घर में एक नन्हा मेहमान आने वाला है, उस लड़की की सगाई होने वाली है, क्यों उसके बारे में नहीं सोच रहे, क्यों सचिन ने इस टाइम पे ही ये सब कंट्रोवर्सी की, ये सचिन जाने और उसका काम जाने, लेकिन इन सब के बीच में मनीषा की कोई गलती नहीं है, ये हमें भी पता है। क्योंकि जो सचिन की बहन है पूजा, उसने भी कहा है कि मेरा भी तो नाइन्थ मंथ प्रेगनेंसी का चल रहा था, उस टाइम पे उसने क्यों नहीं सोचा, उसने मेरी जगह लेनी चाहिए, अपनी बेटी को वहाँ बिठाया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि मेरी फैमिली को मेरे खिलाफ करने की कोशिश की, मेरी भाभी के खिलाफ करने की कोशिश की। एक रिश्ता बाकी सभी रिश्ते को तुड़वा रहा है, बाकी सारे रिश्ते ख़त्म कर रहा है।
जिस रिश्ते के साथ सचिन जुड़े हुए थे उस हर एक रिश्ते को उसने कंट्रोल में किया हुआ है। यहाँ तक कि मनीषा को पोस्ट या फिर कोई भी रील डालने की भी परमिशन नहीं दी जा रही। आज मनीषा का कहना है कि बर्थडे पर सचिन जैसे कह रहे थे, इतना ज़्यादा वो लड़की प्लान कर रही थी कि सचिन जी का बर्थडे है, मैं ऐसे बनाऊंगी वैसे बनाऊंगी, इतनी एक्साइटमेंट थी मनीषा के मन में थोड़े दिन पहले तक, लेकिन अचानक अपने बर्थडे से एक दिन पहले सचिन मनीषा को छोड़कर कहीं चले गए। कहाँ गए कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसको कि मनीषा क्या कर रही है, क्या सोच रही होगी। उसकी लाइव डिलीट करवा दी, उसकी सब कुछ डिलीट करवाए जा रहे हैं, उससे बात तक नहीं कर रहे, एक फ़ोन तक नहीं किया है पिछले दो दिन से जब से लाइव हुई है। मनीषा को तो खुद को ही नहीं पता, समझ ही नहीं आ रहा उसके साथ हो क्या रहा है। अभी थोड़ी देर पहले मनीषा ने एक और कम्युनिटी पोस्ट किया था जिसको 10 से 15 मिनट के बाद फिर से डिलीट कर दिया। मनीषा ने लिखा कि मेरे कम्युनिटी को बार बार डिलीट करवाया जा रहा है, अब सब बात वीडियो या लाइव में ही होगी। वो अपने बर्थडे पर मेरे साथ नहीं है क्योंकि उनको मजबूर किया जा रहा है कि तुम मनीषा से दूर रहना बर्थडे वाले दिन। और अभी तक पतिदेव से हमारी कोई बात नहीं हुई है क्योंकि उनको भी कोई फ़र्क नहीं है, इसीलिए अब मेरा कोई नहीं है, मैं अब बहुत बड़ा कुछ करूँगी। जी हाँ, ये कहना है मनीषा का कि जो सचिन है उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मनीषा क्या सोच रही है क्या नहीं सोच रही है। उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो अपना बर्थडे है वो भी सेलिब्रेट ना करे मनीषा के साथ, तो वो कुछ बड़ा करेगी। क्या बड़ा करेगी ये हमें नहीं पता, क्योंकि वो हर बार कहती है कि मैं सच्चाई रखूंगी सच्चाई रखूंगी, वो कभी भी सामने आकर सच्चाई नहीं बोलती। एक लड़की यदि आपके यहाँ पर करेक्टर पर उंगली उठाई जा रही है, आपके रिश्ते पर आंच आ चुकी है, तीसरी लड़की आपके रिश्ते के बीच में आ रही है, तो आपको तो वहाँ पर जवाब देना चाहिए, चाहे आपका हस्बैंड कुछ भी बोले। आज उसको वो डिफेम भी कर रहा है तो वो वहाँ पर गलत है। और जो neha Ashish Tiwari रिएक्शन चैनल वालों पर भी एक्शन ले लेती है, आज इतना कुछ कहा जा रहा है सोशल मीडिया पर, उसको मतलब एक तरफ से उसके रिश्ते पर सवाल उठाए जा रहे हैं, उसके भाई के रिश्ते पर सवाल उठाए जा रहे हैं, फिर भी वो आकर कुछ नहीं कह रही है। क्यों नहीं कह रही है? क्योंकि सबको यही लगता है कि कहीं उसकी सगाई ना टूट जाए या उसके घर में कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो जाए। यदि आज उनके साथ वो सिचुएशन ना होती तो वो सबके सामने ये सब चीज़ें करती। और लोगों का ये भी कहना है कि इतना ज़्यादा मतलब नेहा आशीष तिवारी ने मैनिपुलेट करके रखा है सचिन को कि वो जो कहते हैं वही करते हैं। सचिन कोई छोटा बच्चा नहीं है, सचिन मतलब एक मुझे लगता है मेंटली परेशान हो चुका है वो बहुत ज़्यादा, वरना रिश्ता तो औरों के साथ भी खराब हुए थे, स्पेशल यहाँ नेहा के साथ ही नहीं हुए थे, तो वो बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों को लेकर सीरियस है, जबकि इनका परिवार है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका है इन सब चीज़ों को सोचकर, क्योंकि इतनी ज़्यादा कम्युनिटी पोस्ट हुई है, इतनी ज़्यादा मतलब ये सब चीज़ें हो रही है, जिसके बाद हर एक समझ चुका है कि इनके रिश्ते में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। पूरा परिवार चलो आज जो सुख दुख को छोड़कर सभी एक हो चुका है। जहां प्रिंस और रंजना थे वो अपनी प्रॉब्लम्स के लिए अपनी मम्मी को सबको इतना कुछ कहते थे, लेकिन आज अपने भाई के लिए पूरा स्टैंड ले रहे हैं। प्रिंस ने कहा कि जब मैं गलत चीज़ों के लिए अपने मम्मी पापा या किसी को भी बर्दाश्त नहीं करता, तो वो तो मेरी लगती कौन है, मैं सबकी बैंड बजा दूंगा। और यही कहना पूजा का भी है। पूजा भी मनीषा भाभी के लिए अच्छे से खड़ी है, उनकी पूरी ऑडियंस मनीषा के साथ है। बस वो एक बार सच तो बचाए ना, हिम्मत करे, इस बार हिम्मत करनी ही पड़ेगी मनीषा को, क्योंकि यदि वो ऐसे ही सहती रही तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा वो मेंटली परेशान हो जाएगी और वो कुछ कर भी नहीं पाएगी। पिछले दो साल से उसने कहा कि मनीषा और सचिन एक नाम था जिसको पूरा तरह से ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। ये सब साजिशें रची क्यों जा रही है, ऐसा क्या हो रहा है, हमें नहीं समझ आ रहा। क्योंकि सचिन है वो हर बार कहते हैं कि मैं सच्चाई लाऊंगा। उस दिन तो बहुत चौड़े होकर बोल रहे थे अपनी लाइफ में, मैं ये करने वाला हूँ, मैं वो करने वाला हूँ, ये तो वन परसेंट है, अभी बहुत कुछ बताना है। उसने तो नेहा और उसके भाई तक पे उंगलियां उठा दी थी कि नेहा है अपनी शादी तक के लिए तैयार नहीं है, उसको फोर्स किया जा रहा है। ऐसा उसने क्यों कहा? क्या नेहा ने खुद ने बताया था या फिर घर की ऐसी कौन सी बातें हैं, मतलब घर की ये बिल्कुल अंदर की बातें हैं कि नेहा इस शादी के लिए तैयार नहीं है, उसको नींद की गोलियां दी जा रही है, या फिर उसका भाई इलाज के लिए पैसे नहीं देता। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो सचिन ने कही। ये बातें हमें तभी पता होती है जब घर का कोई मेंबर हमें बता रहा होता है, या तो फिर वो उसका भाई और वो शेयर करते थे। देखो खुद की बात खुद तो बताएगा नहीं, तो यानी कि नेहा ही सचिन को ये सब चीज़ें बताती होंगी। क्यों ऐसी बातें घर के बाहर आ रही हैं, क्यों सचिन ने वो सब चीज़ें कही, कहने के बाद अपने आप पर स्टैंड क्यों नहीं लिया? यदि आपने खुलकर सोशल मीडिया पर ये सब चीज़ें कह दी और उसके बाद आप उस लाइव को डिलीट भी करते हो तो क्या फ़र्क पड़ता है? वो लाइव ऑलरेडी इतने लाखों लोगों के पास जा चुकी है, डाउनलोड की जा चुकी है, सोशल मीडिया पर आ चुकी है, फिर आप ब्लेम करोगे रिएक्शन चैनल वालों पर या आपकी जो ऑडियंस है जो आप पर पूरा विश्वास करती है। क्योंकि जो डेली में उनके व्लॉग देखते हैं वो मेंटली बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। अब ये लोग सोचते हैं कि ये कोई आपकी फैमिली का मैटर थोड़ी है, लेकिन यदि हम उनके डेली में व्लॉग देखते हैं तो हम उस फैमिली से खुद को अटैच फील करते हैं और उसके बाद हम उसके साथ जो कुछ होता है उसको रिलेट करते हैं हमारी लाइफ से। और यहाँ पर मनीषा के साथ जो कुछ हो रहा है वो हम अपने आप पर लेकर देख रहे हैं कि उस लड़की पर क्या बीत रही होगी। जहाँ एक तरफ नेहा उसकी मम्मी है, वो सब अपनी बेटियों के लिए वैसे सोच रहे थे, तो यहाँ मनीषा की मम्मी भी तो अपनी बेटी के लिए कितना परेशान हो चुकी होगी, उन पर क्या बीत रही होगी कि आज उनकी बेटी ऐसे रो रही है, उनका दामाद उसको छोड़कर कहीं बाहर जा चुका है, उसका फ़ोन तक नहीं उठा रहा है, कोई तीसरी औरत जिसकी वजह से उनका घर तबाह होने की कगार पर आ चुका है, एक हंसता खेलता परिवार है, उजड़ने की नौबत आ चुकी है। तो आप लोगों को क्या कहना है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना। मुझे यही लगता है कि यहाँ आज मनीषा ने यदि कुछ भी जवाब नहीं दिया तो हमेशा उसके साथ यही होता रहेगा और उसको दबने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि वो सच है और उसके पास प्रूफ है तो विद प्रूफ वो ऑडियंस के सामने अपनी बात रख सकती है। हर एक क्रिएटर हो चाहे हर एक उनकी ऑडियंस हो, जो सचिन नेहा के ब्लॉग्स भी देखता है वो यहाँ पर मनीषा का पूरा पूरा साथ देने वाला है, कोई भी उससे पीछे नहीं हटेगा।